हलो दोस्तों तो स्वागत है आप सबका हमारे फार्मा एंड हेल्थ केर चैनल में तो आईए आज हम बात करते हैं आपसे बच्चों को दात निकलना उसके बारे में आज हम डिसकर्स करेंगे दोस्तों तो बड़ा ही अच्छा टॉपिक है वीडियो छोड़के न जाएं बहु पी कर उबाते हैं तो बार-बार दस्त आने लगता है उसके बाद में उनका मसूड़ा फूल जाता है फूलने के बाद में दोस्तों कब्ज रहता है पेट में पल्टी आती रहती है दूद फेकने लगते हैं बच्चे दूद्ध निकालने लगते मुझे यह सारी प्राब्लम शुरू हो जाती है तो आज मैं यह जानकारी आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको किसी डाक्टर के पास ज्यादा ना जाना पड़े दोस्तों आप अपने घर पे लाके यह मेडिसीन यूज कर सकते हैं बच्चों को खिला सकते हैं तो घबर इ lle तो तो गहाओ है बहुत ही कैसी रएक होगा आज तक किसी ने नहीं बताया होगा आपको हमारे ही चैनल पर मिल सकता हुँ तो आपको सिर्फ मेडिसीन लानी है मार्गेटसे मेडिकल दो मैडियसीन के ले हैं को प्लाइते रहुत दो धलए घज़ यह और को बिड़े तो आप एक सारको फेराल ले लीजिए सारको फेराल आपको हमारे स्क्रीन पे दिख रहा होगा वो आप ले आईए और उसको आपको धाई धाई एमिल दो टाइम बच्चे को देना है यह आप बराबर हमेशा खिलाते रहें कोई दिक्कत नहीं है इसमें आयरंज और बिटामि का आता है एक ग्राइप वाटर आप वो ले आईए वह भी आप अपने बच्चे को बराबर मात्रा में दिन में पिलाते रही है रोज आपको पिलाना है और बच्चे का दाद निकलाएगा बच्चा बिलकुल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और अगर कि कोई इंक्वाईरी हो तो कमेंट में पूझ सकते हैं बेज इशक नहीं है और ज्यादा से ज्यादा सेर करें दोस्तों को आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले टॉपिक में अगले वीडियो के साथ दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद जय भारत नमस्कार सभी को